Hello students, IPS education hub Ranoli की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो तक हमने समांतर श्रेणी की एक्सरसाइज विविध प्रश्नमाला के क्वेश्चन नंबर छः तक हमने हल कर लिया है। अब अपना क्वेश्चन नंबर सात। तो देखो क्वेश्चन नंबर सात क्या है कि एक समांतर श्रेणी का प्रथम एवं अंतिम पद क्रमशः है एक तथा ग्यारह है। यदि इनके पदों का योगफल छत्तीस है तो इसके पदों की संख्या क्या होगी। अब प्रथम और अंतिम पद दिया हुआ है और पदों का योगफल दिया हुआ है और हमें पदों की संख्या निकालनी है। तो देखो प्रथम पद एक का मान तो कितना दिया हुआ है एक, और अंतिम पद कितना दिया हुआ है ग्यारह, और हमें पदों की संख्या निकालनी है और पदों का योगफल दिया हुआ है। तो माना एन पदों का योगफल, माना एन पदों का योगफल छत्तीस है। एन पदों का योगफल कितना है छत्तीस, अर्थात एस एन बराबर छत्तीस। एस एन बराबर क्या होता है, फिर जब हमें प्रथम पद और अंतिम पद दिया हुआ हो उस टाइम पर एस एन होता है एन बटा दो ए प्लस एल बराबर छत्तीस। एन बटा दो एक का मान कितना है एक प्लस एल का मान कितना है ग्यारह बराबर छत्तीस। तो एन बटा दो गुणा ग्यारह एक बारह बराबर छत्तीस, दो से काट देते हैं बारह को कितना आएगा छः, तो एन गुणा छः बराबर छत्तीस, तो एन बराबर छत्तीस बटा छः, तो एन का मान कितना आएगा छः, तो एन का मान कितना आएगा छः। तो अतः पदों की संख्या, अतः पदों की संख्या कितनी आ रही है छः, पदों की संख्या बराबर कितनी आ रही है छः। यह था अपना क्वेश्चन नंबर सात। अब देखो क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है कि समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी तीन पाँच सात नौ इस प्रकार से चल रही है और दो सौ एक का अंत से पांचवा पद का अंत से पांचवा पद ज्ञात कीजिए। समांतर श्रेणी है तीन कोमा पाँच कोमा सात कोमा नौ डॉट डॉट करके लास्ट में दे रखा है दो सौ एक का अंत से पांचवा पद ज्ञात कीजिए। ये अपना क्वेश्चन नंबर आठ। इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने आपको पहले से करवा रखा है, तो इस क्वेश्चन को आपको हल करना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर आठ। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर।
तो देखो क्वेश्चन नंबर नौ क्या है। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ है, यदि एक समांतर श्रेणी के, यदि एक समांतर श्रेणी के तीन क्रमागत पद, यदि एक समांतर श्रेणी के तीन क्रमागत पद चार बटा पाँच कोमा ए कोमा दो है तो एक का मान ज्ञात कीजिए। किसका मान ज्ञात करना है? एक का मान ज्ञात करना है हमें। तो देखो तीन पद किसमें है? समांतर श्रेणी में है, तो इनका सार्व अंतर क्या होगा? बराबर होगा। तो देखो ए वन का तो मान कितना दिया हुआ है यहाँ पर चार बटा पाँच, और ए टू का मान ए, और ए थ्री का मान दो, ए थ्री का मान दो। प्रश्नानुसार अगर तीनों पद समांतर श्रेणी में है तो इन दो पदों का अंतर और इन दो पदों का अंतर क्या होगा? बराबर होगा। मतलब A two minus A one बराबर होगा A three minus A two. A two का मान कितना है? ए माइनस ए वन का मान चार बटा पाँच, ए थ्री का मान दो माइनस ए टू का मान ए। इस एक को तो लेकर आते हैं इस तरफ और चार बटा पाँच को भेज देते हैं इस तरफ। तो ये दो ए, सॉरी ये माइनस का ए है, इस तरफ आके प्लस का ए हो जाएगा, तो ए प्लस ए बराबर दो, ये चार बटा पाँच उस तरफ जाके प्लस का चार बटा पाँच, ए और ए मिलकर दो ए, यहाँ पर एक लगा के एलसीएम ले लो, एक और पाँच का एलसीएम कितना आएगा? पाँच, एक और पाँच का एलसीएम कितना आएगा? पाँच, एक का भाग दो पाँच में तो कितना आएगा? पाँच, पाँच को दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? दस, प्लस पाँच में भाग दो पाँच का तो एक, एक को गुणा करेंगे चार से तो चार, तो दो ए बराबर दस और चार चौदह बट्टा पाँच। हमें तो किसका मान निकालना है? एक का, तो दो का भाग दे देते हैं इसमें, तो ए बराबर चौदह बट्टा पाँच, ये दो आ जाएगा इसके भाग में, तो दो, दो से काट देंगे इसको कितना आएगा? सात, तो ए बराबर कितना आ गया? सात बट्टा पाँच, ए बराबर कितना आ गया? सात बटा पाँच। ये था अपना क्वेश्चन नंबर नौ। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर दस क्या है।
क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस है, प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए। प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए। प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए। तो देखो, प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों की बात हो रही है। प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का मतलब क्या होता है? एक, दो, तीन, चार, इस प्रकार से श्रेणी बन रही है और अंतिम पद कितना आ रहा है? एक हज़ार। इनका आपको क्या ज्ञात करना है? योगफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पर प्रथम पद ए बराबर तो कितना है? एक। सार्वंतर डी बराबर दूसरे पद में से प्रथम पद को घटा दो तो दो माइनस एक बराबर एक। अंतिम पद कितना दिया हुआ है? ए एन या एल, एक हज़ार। अब एक हज़ार धन पूर्णांकों की बात कर रहा है, मतलब एक से एक हज़ार संख्या तक की बात कर रहा है, तो ए एन का मान कितना होगा? एक हज़ार। हमें क्या निकालना है? इनका योगफल निकालना है। तो एस एन बराबर एन बटा दो ए प्लस एल। एन का मान है एक हज़ार बराबर एक हज़ार बटा दो, एक का मान एक प्लस एल का मान एक हज़ार, तो एक हज़ार बटा दो गुणा एक हज़ार एक, दो से काट देते हैं इसको, कितना आएगा? पाँच सौ गुणा एक हज़ार एक। पाँच सौ को एक हज़ार से गुणा करो, एक हज़ार एक से, तो एक हज़ार एक को गुणा करवा देते हैं हम पाँच सौ से, तो zero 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 पाँच जीरो जीरो पाँच, तो जीरो जीरो पाँच जीरो जीरो पाँच, ये आएगा आंसर। तो एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग कितना आ रहा है? ये आ रहा है। एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग कितना आ रहा है? ये आ रहा है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर दस। अब देखो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, तो देखो क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि क्या संख्याओं का अनुक्रम, क्या संख्याओं का अनुक्रम, क्या संख्याओं का अनुक्रम पाँच ग्यारह सत्रह तेईस, पाँच ग्यारह सत्रह तेईस, इस प्रकार से श्रेणी आपकी में कोई पद दो सौ निन्यानवे है, में कोई पद दो सौ निन्यानवे है। आपको बताना है कि इसमें ये पद दो सौ निन्यानवे है या नहीं है, कि कोई पद क्या संख्याओं का अनुक्रम ये है, में कोई पद दो सौ निन्यानवे है। इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले से कर रखा है। चलो देख लो इस क्वेश्चन को भी। श्रेणी क्या आपकी पाँच ग्यारह सत्रह तेईस इस प्रकार से बन रही है और पूछ रहा है कि इसमें कोई पद दो सौ निन्यानवे है। तो प्रथम पद एक का तो मान कितना है पाँच, सार्व अंतर डी का मान ग्यारह माइनस पाँच बराबर कितना आ जाएगा छः। तो माना समांतर श्रेणी का एनवा पद दो सौ निन्यानवे है। कौन सा पद मान लेते हैं एनवा पद दो सौ निन्यानवे, इसका मतलब ए एन बराबर कितना हो जाएगा दो सौ निन्यानवे। ए एन बराबर कितना हो जाएगा दो सौ निन्यानवे। एन का मान तो हमें निकालना है, तो ए एन बराबर क्या होता है A plus N minus one into D बराबर दो सौ निन्यानवे। एक का मान, एक का मान है पाँच प्लस एन का मान हमें निकालना है, डी का मान कितना आ रहा है छः बराबर दो सौ निन्यानवे। पाँच प्लस छः को एन से गुणा करो तो छः एन, छः को माइनस एक से गुणा करेंगे तो माइनस का छः बराबर दो सौ निन्यानवे। पाँच माइनस छः तो कितना आएगा माइनस का एक प्लस छः एन बराबर दो सौ निन्यानवे। इस एक को भेज देते हैं हम इस तरफ, तो एक इस तरफ जाके किसका हो जाएगा प्लस का, तो छः एन बराबर दो सौ निन्यानवे प्लस एक, तो छः एन बराबर तीन सौ, एन बराबर तीन सौ बट्टा छः, तो एन का मान कितना आ जाएगा पचास, एन का मान कितना आ जाएगा पचास। तो अतः समांतर श्रेणी का, समांतर श्रेणी का पचासवां पद दो सौ निन्यानवे है। अतः समांतर श्रेणी का पचासवां पद क्या है दो सौ निन्यानवे है। यह था अपना क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। तो क्वेश्चन नंबर बारह और देख लो। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? क्वेश्चन नंबर बारह है कि किसी समांतर श्रेणी, क्वेश्चन नंबर बारह है कि समांतर श्रेणी समांतर श्रेणी बीस कोमा उन्नीस सही एक बटा चार कोमा अट्ठारह सही एक बटा दो कोमा सत्रह सही तीन बटा चार, इस प्रकार से आपकी एक श्रेणी बन रही है। का कौन सा पद, का कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है, प्रथम ऋणात्मक पद है। क्वेश्चन है कि समांतर श्रेणी बीस उन्नीस सही एक बटा चार, अठारह सही एक बटा दो, सत्रह सही तीन बटा चार का कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है। आपको पूछ रहा है कि इसका प्रथम ऋणात्मक पद कौन सा है। तो देखो आपकी श्रेणी क्या बन रही है यहाँ पर, बीस उन्नीस सही एक बटा चार, अट्ठारह सही एक बटा दो और सत्रह सही तीन बटा चार, इस प्रकार से बन रही है। इसको हम साधारण भिन्न संख्या में लिख लेते हैं। तो बीस कोमा चार को उन्नीस से गुणा करो तो छिहत्तर एक सतहत्तर बटा चार कोमा अठारह को एक छत्तीस, छत्तीस और एक सैंतीस बटा दो, सत्तर चौक अड़सठ और तीन इकहत्तर बटा चार। इस प्रकार से आपकी क्या बन रही है, एक समांतर श्रेणी बन रही है। अब इसमें प्रथम पद ए बराबर तो कितना है बीस, सार्वंतर डी बराबर सतहत्तर बटा चार, दूसरे पद में से प्रथम पद को घटा दो तो एलसीएम कितना आ जाएगा चार, चार में चार का भाग देंगे एक, एक को सतहत्तर से गुणा करेंगे सतहत्तर, एक का भाग देंगे चार में तो चार, चार को माइनस बीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा अस्सी, तो आएगा माइनस तीन बटा चार। यह आ गया आपका डी का मान। अब इसमें पूछ रहा है कि का कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है, तो माना समांतर श्रेणी का, माना समांतर श्रेणी का एनवा पद शून्य है। एनवा पद क्या है, शून्य है। हमें प्रथम ऋणात्मक पद की बात कर रहा है, लेकिन हम मानकर क्या चल रहे हैं शून्य। एनवा पद हमने शून्य मान लिया और इसके जस्ट अगला पद आएगा शून्य के बाद में, वो कौन सा आ जाएगा, ऋणात्मक पद आ जाएगा। तो हम शून्य के लिए निकाल लेते हैं पहले। तो माना एन समांतर श्रेणी का एनवा पद क्या है, शून्य है, अर्थात ए एन बराबर क्या है, शून्य। ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D बराबर जीरो। एक का मान क्या है, एक का मान है बीस plus N minus one into D का मान कितना है, माइनस तीन बटा चार बराबर जीरो। तो बीस माइनस तीन बटा चार को एन से गुणा करेंगे तो माइनस का तीन एन बटा चार, माइनस तीन बटा चार को माइनस एक से करेंगे तो प्लस का तीन बटा चार बराबर जीरो बराबर जीरो। इस एन वाले पद को हम इस तरफ लेकर आते हैं। अगर इस एन वाले पद को इस तरफ लेकर आएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा। तो बीस प्लस तीन बटा चार बराबर तीन एन बटा चार। इसके नीचे एक लगा लेते हैं हम और एक और चार का एलसीएम ले लेते हैं। एक और चार का एलसीएम कितना आएगा? चार। एक का भाग दो चार में तो चार, चार को बीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? अस्सी प्लस चार में चार का भाग देंगे तो कितना आएगा? एक। एक को तीन से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? तीन। बराबर में कितना है? तीन एन बटा चार। अस्सी तीन तिरासी बटा चार बराबर तीन एन बटा चार। चार से चार को हम काट सकते हैं तो तिरासी बराबर तीन एन, तिरासी बराबर तीन एन। हमें तो एन का मान निकालना है तो तीन का भाग दे देते हैं इसमें, तो तिरासी बटा तीन बराबर एन। तिरासी में भाग दो तीन का, तीन दूनी छः, दो और तीन सात या इक्कीस, क्या बच रहा है? दो, मतलब सत्ताईस सही दो बटा तीन। ये एन का मान आ रहा आपके पास में। किसका मान आ रहा है? एन का मान। मतलब कि सत्ताईस सही दो बटा तीन नंबर का जो पद है वो क्या है? शून्य है। सत्ताईस सही दो बटा तीन नंबर का पद क्या है? शून्य है। तो सत्ताईस के बाद में कौन सा पद आएगा? अट्ठाईस। तो अतः सत्ताईस सही दो बटा तीन के तुरंत बाद अट्ठाईस आता है। अतः समान्तर श्रेणी का, अतः समान्तर श्रेढी का अट्ठाईसवां पद प्रथम ऋणात्मक पद है। अतः समान्तर श्रेढी का अट्ठाईसवां पद क्या है? प्रथम ऋणात्मक पद है। यह था अपना क्वेश्चन नंबर बारह। यह था अपना क्वेश्चन नंबर बारह। एक बार फिर से देख लो इसको। समांतर श्रेणी दी हुई है आपको का कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है। अब समांतर श्रेणी दी हुई है, इसको हमने भिन्न संख्या में लिख लिया, प्रथम पद निकाल लिया, डी का मान निकाल लिया। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है, तो ऋणात्मक पद पहले जीरो भी तो आएगा, जीरो के बाद में तो आएगा ऋणात्मक पद। जिस प्रकार से संख्या छोटी होती चलती है इस प्रकार से पाँच, बाद में चार, बाद में तीन, बाद में दो, बाद में एक, बाद में ज़ीरो, बाद में माइनस एक। तो ज़ीरो के बाद में तो आता है आपका माइनस एक। तो इसी प्रकार से हमने समांतर श्रेणी का एनवा पद क्या मान लिया? शून्य मान लिया। तो ए एन बराबर शून्य। इस प्रकार से हमने एन का मान निकाल लिया और एन का मान अपने पास में कितना आया? सत्ताईस सही दो बटा तीन, सत्ताईस सही दो बटा तीन। अब सत्ताईस सही दो बटा तीन नंबर का जो पद आएगा उसका मान क्या आएगा? शून्य आएगा। तो इसके तुरंत बाद में जो मान आएगा वो ऋणात्मक पद का मान आएगा। तो सत्ताईस सही दो बटा तीन के तुरंत बाद अट्ठाईस आता है, आता है समांतर श्रेणी का अट्ठाईसवां पद क्या है? प्रथम ऋणात्मक पद है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर बारह।